जय हिंद फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel pramod sir Varanasi में। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं कंप्यूटर के टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन को। फ्रेंड्स, जो सीरीज चल रही है टॉप ट्वेंटी की, डे फाइव तक कंप्लीट कर लिए हैं, आज डे नंबर सिक्स है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर डे नंबर सिक्स में हम लोग टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन कवर करेंगे और सभी क्वेश्चन प्रीवियस एग्जाम में पूछे गए हैं। जो लोग कंप्यूटर की E-book अच्छे से रिवाइज कर रहे हैं, अच्छे से पढ़ रहे हैं, वो लोग इस क्वेश्चन को ईजिली सॉल्व कर लेंगे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। यहाँ पर सबसे पहले क्वेश्चन की बात करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा प्रोग्रामिंग भाषाओं के समूह का सदस्य नहीं है? तो यहाँ पर आपको बताना है प्रोग्रामिंग भाषाओं के समूह का सदस्य कौन सा नहीं है। तो हम जानते हैं असेंबली लैंग्वेज होता है, सी प्लस प्लस होता है, जावा होता है, सी होता है, लेकिन प्रोग्रामिंग भाषाओं का समूह पोप थ्री नहीं होता है। तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही हो जाएगा, इनमें से प्रोग्रामिंग भाषाओं का समूह नहीं होता है। अब यहाँ पर देखिए पॉप थ्री का कई बार फुल फॉर्म बता चुके हैं टॉप ट्वेंटी नामक सीरीज में, तो आप लोग को कमेंट बॉक्स में बताना है कि पॉप थ्री का फुल फॉर्म क्या होता है। चलिए नेक्स्ट है, अनचाहे ईमेल को सामान्यतः क्या कहा जाता है? इसमें चार विकल्प दिए गए हैं, आपको इस विकल्प से पिक आउट करना है which option is the correct. तो अनचाहे ईमेल को सामान्यतः क्या कहा जाता है? स्पैम कहा जाता है। क्या कहते हैं भैया? स्पैम कहते हैं। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी अनसॉलिसिटेड ईमेल को क्या कहा जाता है? स्पैम कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से किसका प्रयोग कह रहा है, इस, इसमें से किसका प्रयोग कंप्यूटर द्वारा एक प्रक्रिया अभिमुख भाषा कार्यक्रम को मशीनी भाषा में कार्यक्रम में बल देता है? तो friends very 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 important question है, यह क्वेश्चन तो डेफिनेटली पूछा जाता है। तो इनमें से इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? कंपाइलर हो जाएगा। कंपाइलर क्या है? एक एरर फ्री सिस्टम सॉफ्टवेयर है जो हाई लेवल लैंग्वेज को मशीनी लैंग्वेज में बदलता है। हाई लेवल लैंग्वेज को एक अन्य नाम से जाना जाता है जिसे कहते हैं सोर्स कोड। क्या कहते हैं भैया? सोर्स कोड कहते हैं। और ऑब्जेक्ट कोड को मशीनी भाषा कहा जाता है, यानी मशीनी लैंग्वेज का कहा जाता है। ठीक है, तो यहाँ हमसे पूछ रहा है कि कौन सा भाषा प्रोग्राम मशीनी भाषा में बदलता है। तो सिंपल सी बात है, मशीनी भाषा में कन्वर्ट करने की बात कर रहा है, तो यहाँ पर कंपाइलर बिल्कुल सही हो जाएगा। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जो कंपाइलर होता है या हाई लेवल लैंग्वेज को मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है। चलिए नेक्स्ट वन है, फोटोशॉप ऐसा सॉफ्टवेयर प्रोग्राम जिसका उपयोग इमेज एडिटिंग, ग्राफिक डिजाइन और डिजिटल आर्ट के लिए बड़े पैमाने पर किया जाता है। निम्नलिखित में से किस कंपनी के पास इस सॉफ्टवेयर को बेचने का अधिकार है? चलिए यहाँ पर आपको बताना है इसका राइट आंसर क्या होगा। तो जो फोटोशॉप होता है जिसमें हम लोग क्या करते हैं, इमेज को एडिट करते हैं, ग्राफिक डिजाइन बनाते हैं और डिजिटल आर्ट के बड़े-बड़े पैमाने होते हैं, जो इसके किसके पास इसकी अथॉरिटी है।
तो किस कंपनी के पास सॉफ्टवेयर बेचने का अधिकार है? तो एडब आईएनसी के पास इसका अधिकार है। तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही हो जाएगा। Very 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 important question once again, ठीक है। तो फोटोशॉप ऐसा सॉफ्टवेयर प्रोग्राम है जिसका उपयोग इमेज एडिटिंग, ग्राफिक डिजाइन और डिजिटल आर्ट के लिए बड़े पैमाने पर किया जाता है। निम्नलिखित में से किस कंपनी के पास इस सॉफ्टवेयर को बेचने का अधिकार है? एडब आईएनसी के पास इसका अधिकार है। चलिए नेक्स्ट वन है, अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला प्रश्न है सेवेंटी नंबर का है, कह रहा है कि इनमें से कौन सा कार्य किसी कंप्यूटर के सीपीयू द्वारा निष्पादित नहीं किया जाता है, यानी कौन सा ऐसा कार्य है सीपीयू का जो एग्जीक्यूट नहीं किया जाता है, एग्जीक्यूट नहीं किया जाता है। तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए, इसको अच्छे से आप पढ़िए और उसके बाद पिक आउट करिए। कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि आपके कितने क्वेश्चन सही हुए। तो सेवेंटी का राइट आंसर क्या होगा? सेवेंटी का राइट आंसर हो जाएगा निर्देश व्याख्या, यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा, इनमें से एग्जीक्यूट नहीं करता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, जिसको कहते हैं सीपीयू। सीपीयू में क्या होता है? तो जो सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, पहले तो इसका फुल फॉर्म याद रखिए क्योंकि सीपीयू का फुल फॉर्म बहुत पूछा जाता है। तो इसका पूर्ण रूप होता है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट होता है। और जो इसके यूनिट होते हैं, जो इसके भाग होते हैं, कौन कौन से होते हैं? एक तो होता है सीयू होता है, क्या होता है? सीयू होता है, और एक होता है एएलयू होता है, और एक होता है प्राइमरी स्टोरेज होता है। याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट है। तो सीपीयू के कौन कौन से यूनिट होते हैं? एक होता है कंट्रोल यूनिट, दूसरा होता है एएलयू यानी अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट होता है, और जो तीसरा होता है प्राइमरी स्टोरेज होता है, जिन जिसको कहते हैं प्राथमिक स्टोरेज कहा जाता है। तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको जरूर पेन डाउन कर लीजिएगा। और अगर इसका पीडीएफ लेना चाहते हैं तो वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक दिया गया, टेलीग्राम के लिंक को ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर इसका पीडीएफ आपको दे दिया जाएगा और वहाँ से आप इजीली रिवाइज कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट वन है, अगले क्वेश्चन चलते हैं। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा डेटाबेस सॉफ्टवेयर का एक उदाहरण है? भैया डेटाबेस जब भी आपको दिखे तुरंत आप क्या करेंगे, ओरेकल पर टिक करेंगे। किस पर? ओरेकल पर टिक करेंगे। तो डेटाबेस सॉफ्टवेयर की बात कर रहे हैं, यानी यहाँ पर डी बी एम एस की बात कर रहा है। किसकी? डी बी एम एस की, ठीक है, यानी डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम। तो कौन सा डेटाबेस सॉफ्टवेयर है? तो ओरेकल R D B M S यहाँ पर डेटाबेस सॉफ्टवेयर होता है। चलिए अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर प्रणाली में कौन सा प्रोग्रामिंग भाषा नहीं है? यानी इनमें से आपको पिक आउट करना है कौन सा प्रोग्रामिंग लैंग्वेज यहाँ पर नहीं है। तो भैया कोबोल होता है, पास्कल होता है, फोर्ट्रान होता है, लेकिन लोटस नहीं होता है। तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही हो जाएगा, लोटस यहाँ पर नहीं है। यानी प्रोग्रामिंग भाषाएं कौन कौन सी हैं? यहाँ पर कोबोल है, पास्कल है, फोर्ट्रान है, लेकिन लोटस थोड़ी ना होता है। तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट वन है, जीमेल कितना फ्री स्टोरेज प्रदान करता है? देखिए एक एक क्वेश्चन अगर जो हमारी E- बुक है ना उसको अच्छे से अगर आप रटे होंगे, अच्छे से पढ़ रहे होंगे तो इसका एक एक क्वेश्चन आप इजीली कर ले जाएंगे। सभी क्वेश्चन पीवाईक्यू क्वेश्चन है और सभी क्वेश्चन अच्छे से पढ़ लीजिए और डेफिनेटली आप बहुत अच्छा स्कोर करेंगे, औरों से अधिक करेंगे, ठीक है, क्योंकि आपके पास समझ लीजिए बहुत यूनिक बुक पहुंची है, ठीक है। तो अगर आप लोग अभी भी कंप्यूटर की E- बुक नहीं परचेज किए हैं तो E- बुक आज ही परचेज कर लीजिए और आप अपने स्कोर को बेहतर बनाइए।
चलिए, जीमेल कितना फ्री स्टोरेज प्रदान करता है? तो जीमेल पंद्रह जीबी फ्री स्टोरेज प्रदान करता है। राइट आंसर हो जाएगा option number C. Next one है, फेसबुक की शुरुआत किस वर्ष की गई थी? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो फेसबुक की शुरुआत किस वर्ष की गई थी? देखिए, आपके सिलेबस में सोशल नेटवर्किंग वाला चैप्टर ऐड है, तो सोशल नेटवर्किंग वाला जो चैप्टर ऐड है, यहाँ से प्रश्न आपको डेफिनेटली हंड्रेड टेन परसेंट जो है पूछा जाएगा। तो आपको एक एक क्वेश्चन अच्छे से रट लेना है, जैसे यूट्यूब, फेसबुक, इंस्टाग्राम, लिंक्डइन, इन सब की स्थापना कब हुई, इसके फाउंडर कौन है और इसके लोकेटेड कहाँ है, इसकी सिचुएशन कहाँ है, प्रथम सीईओ कौन थे, सब कुछ आपको E-book में मिलेगा। तो एक एक क्वेश्चन अच्छे से रट लीजिएगा, यहाँ से आपको डेफिनेटली क्वेश्चन देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर फेसबुक की शुरुआत किस वर्ष की गई थी? तो फेसबुक की शुरुआत 2004 में की गई थी। अगर इसके फाउंडेड ईयर की एग्जैक्ट डेट की बात करें तो 4 फरवरी 2004 को, ठीक है, फेसबुक की एग्जैक्ट डेट की बात करें तो 4 फरवरी 2004 को फेसबुक की स्थापना हुई। और लोकेशन की बात करें तो यह मेनलो पार्क कैलिफोर्निया में यह लोकेटेड है। और इसके फाउंडर की बात करें तो फाउंडर मार्क जुकरबर्ग हैं। और फेसबुक मैसेंजर किस वर्ष जारी किया गया था? 2011 में। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसको जरूर याद रखिएगा। तो फेसबुक की शुरुआत कब हुई? 2004 में। अगला क्वेश्चन है, इनमें से किस इनपुट डिवाइस का उपयोग व्यापक रूप से योग्यता परीक्षण जैसे परीक्षणों में किया जाता है? यानी क्या पूछ रहा है, जो हमारी ओ एम आर सीट होती है उसकी जांचने के लिए पूछ रहा है कि योग्यता परीक्षण जैसे परीक्षणों में किया जाता है किसका? तो यहाँ पर होता है ऑप्टिकल मार्क पहचान की, यानी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर तथा टाइपराइटर के लिए इस्तेमाल किया जाने वाला keyboard Q W E R T Y शैली विधि के आविष्कारक कौन है? तो क्रिस्टोफर और सोल्स है। कौन है? क्रिस्टोफर लैथम सोल्स इसके आविष्कारक हैं। जो आप इस पर टाइपराइटर करते हैं, टाइपिंग करते हैं ना, Q W E R T Y, इस शैली का आविष्कार किसने किया था? क्रिस्टोफर लैथम सोल्स ने किया था। चलिए नेक्स्ट वन है, सॉफ्टवेयर का प्राथमिक उद्देश्य क्या होता है? तो सॉफ्टवेयर का जो प्राइमरी उद्देश्य होता है या डाटा को इन्फॉर्मेशन में कन्वर्ट करना इसका प्राइमरी उद्देश्य होता है, यानी डाटा को सूचना में कन्वर्ट करना इसका प्राइमरी उद्देश्य होता है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए यहाँ पर right answer option number B होगा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट वन है, कौन सा स्टोरेज माध्यम सबसे तेज और महंगा है? चलिए भैया यहाँ पर आपको डेफिनेटली क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। तो कौन सा स्टोरेज माध्यम सबसे तेज और महंगा है? तो cache, cache option number D हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट वन क्वेश्चन है कि वह कौन सा नियम है जो बताता है कि प्रोसेसर गति या कंप्यूटर की समग्र प्रसंस्करण गति प्रत्येक दो वर्ष में दुगनी हो जाएगी। तो यहाँ पर प्रोसेसर की गति के बारे में पूछ रहा है, प्रोसेसर की गति या कंप्यूटर की समग्र प्रसंस्करण गति जो है प्रत्येक दो वर्ष में दोगुनी हो जाएगी। तो यह कौन सा नियम बताता है? तो यह मूर का नियम बताता है। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, मूर का नियम। तो इसी के साथ हम लोग का यहाँ पर डे नंबर सिक्स कंप्लीट होता है, जो टॉप ट्वेंटी के नाम सीरीज चलती है। और एक एक क्वेश्चन रट लीजिएगा, डेफिनेटली आपको निश्चित रूप से बहुत फायदा होने वाला है। फ्रेंड्स एक जरूरी सूचना है यहाँ पर कंप्यूटर की E-book के रेफरेंस में, अगर आप junior assistant, VPO, stenographer, forest guard, ETO अन्य परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं जहाँ पर कंप्यूटर अनिवार्य कर दिया गया है, तो यहाँ पर कंप्यूटर का जो लेटेस्ट पैटर्न है यूपी ट्रिपल एस सी का, इसी पर आधारित एक नई बुक प्रिपेयर की गई है। और इस बुक में सब कुछ अच्छे से डिजाइन किया गया है। तो अगर आपने इस बुक को अभी तक परचेज नहीं किया है तो आज ही इस बुक को परचेज करें। परचेज करने का तरीका जो स्क्रीन पर नंबर दिया जा रहा है 9793661506, इस पर 100 रुपये Phone Pay करके आप इस बुक को लेकर अपनी तैयारी बहुत बेहतर बना सकते हैं। ठीक है, तो फ्रेंड्स ये रही आज की वीडियो, और वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, खुश रहें, मस्त रहें।